देखिए कितना इजी है, हमने आइसोमर्स पढ़ भी लिया, लेकिन क्लासिफिकेशन भाई ये तो पता चला ये एक दूसरे के आइसोमर्स होंगे। अगला आर्टिकल हमारा रहेगा ये एक दूसरे के कौन से आइसोमर्स हैं। फिर उसके बाद अगला आर्टिकल होगा भाई इसके कितने आइसोमर्स और बन सकते हैं। परेशानी कहीं नहीं है, ठीक है। तो पहले कि ये एक दूसरे के कौन से आइसोमर्स हैं, इसको पढ़ने के लिए आइसोमेरिज्म का क्लासिफिकेशन जरूरी है। तो शुरू करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ ISOMERISM। एक होता है स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चरल। स्ट्रक्चरल ISOMERISM में सीधा सीधा आपको पता चल जाता है स्ट्रक्चर फॉर्मूला ही अलग हो गया, डिफरेंट स्ट्रक्चर। दूसरा होता है स्टीरियो, यानी हमें लगता ही नहीं है कि ये एक दूसरे के आइसोमर्स हैं, बस थ्री डी डिस्ट्रीब्यूशन अलग है, जिसकी वजह से उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी अलग हो जाती है और वो एक दूसरे के आइसोमर बन जाते हैं। तो दूसरा हो जाता है स्टीरियो ISOMERISM और स्ट्रक्चरल ISOMERISM. क्या लगता है आपको स्ट्रक्चरल ISOMERISM में क्या होगा? मेरे हिसाब से ऐसे होगा, मैं इसको ऐसे रखता हूं याद, रट्टाफिकेशन of multiple choice problem, रट्टाफिकेशन ऑफ मल्टीपल चॉइस प्रॉब्लम या मैथ्स केमिस्ट्री फिजिक्स, ठीक है ना, रट्टाफिकेशन मल्टीपल चॉइस प्रॉब्लम। तो आर का मतलब क्या है यहाँ पर? रिंग चेन, ये इनकी प्रायोरिटी भी हो गया। टी का मतलब टोटोमेरिज्म, फंक्शनल, मेटामेरिज्म, चेन और पी फोर पोजीशंस। तो टोटल कितने हुई? एक दो तीन चार पाँच छः। नाम याद हो गए आपको? छह तरह की ISOMERISM हैं। रिंग चेन, पोजीशन, सबसे पहले ring chain, tautomerism, functional, metamerism, chain, positions. तो कितने हुई ये? छह तो ये हो गई, और स्टीरियो में दो हो गई, एक जियोमेट्रिकल ISOMERISM और एक ऑप्टिकल ISOMERISM.
एक जीआई और एक ओआई। कहीं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको जीआई और ओआई को देखते वक्त। मेरा पहला टारगेट है आपको ये छह समझाना, फिर उसके बाद ये दो, यानी टोटल आठ तरह की आइसोमेरिज्म आपको देखने को मिलेगी और हम उन सबको एक एक करके अच्छे से समझते हैं। समझ में आया? चलो ठीक, डन, लिखो इसको।